नमस्कावार दोस्तों आप शुवी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के डेली राशी भल की बारे में जी आ दोस्तों आज के दिन करों की दिदिकेशी होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इनका शुरापकी राशी पर क क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर यश्य में आपको शावधान रहना होगा और कौन-कौन कारे आपके लिए भाग इशारी होगी यह श्मय आपका लवलाइब के श्वास्त करियर और धनके जितिकेश रहेंगी इन शभी की महत्पून जान करेंगी तो दोस्तों वीडिय से भी नहीं मिलते यहां लोग तो दिल में भी दिमाग लिए फिरते हैं अकेले ही गुजरती है जिन्दगी लोग तसलियां तो देते हैं पर साथ नहीं देते दोस्तों सोचा था कि एक घर बना कर सुकुन से बेठूंगा पर घर की जरुतने तो मुसाफिर बना डाला मैंने जिन्दगी से पूछी कि इतना दर्द क्यों देते हो जिन्दगी ने हस कर जवाब दिया कि मैं तो सबको खुसी ही देता हूँ पर एक खुसी दुसरें का दर्द बन जाता है भूलने वाले बातें याद है इसलिए जिन्दगी में बिवाद है दोस्तों गुजर जाएगा ये दौर भी जरासा इत्मिनान तो रख जब खुसियां ही नहे ठरी तो गम का क्या उकात है ये जमिन की फित्रत है कि हर चीज को सौक लेती है वरना इन आखों से गिरने वाले आशों का भी एक अलग समंदर होता बहुत अंदर तक तभाई मचाते हैं जो अच्क आखों से गिर नहीं पाते है तेरी नशिब की बारिज किसी और के छट पर बरस गई जो मिल गया उसे याद रख जो नहीं मिला उसे भूल जा तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिवल की देनी राशिवल दोस्तों दिन उन्नती कारक है आपकी परतिवागता के नुरूप आपको अपने कारियों के उचित परिणाम प्राप्त होंगे काम काज़ों अपिर करियर को महत देंगे प्रंतु पहली प्रात्मिक्ता आपकी परिवारी रहेगी दोस्तों याश में श्वंतान की बिवाग को लेकर कुछ योजनाय वपिर गतिवदियां रहेगी दोस्तों याश में दोपार के बाद का कुष्ट में हनिकारक रहेगा मन में बेचेनी सी महशुष होगी किसी भी दास्तावेश पर हस्ताक्षर करने से फ़हले अच्छी तरशी उन्हें अवश्च पढ़ ले बच्चों की जिद्धी वपिर अडियल रवया आपको चिंता में डाल कर सकता है और दोस्तों यहश्च में युवावर्ग को अपने लक्ष के लिए ज़्यादा एकगर रहने की आउश्चता होंगी मैं दोस्तों आज की दिन खुद के दवरा खुद पर ही डालेगे बंदरों से आजाध होने की कोशिश करें दोस्तों शिमित दायरे में रहकर आप अपनी पूरी शम्ता का इस्तुमाल नहीं कर पा रहे हैं इसी इस्तिती आपके बारे में औरों दुवारा बोलेगी बातों से बनी है इसलिए दोस्तों इन्हें वास्तविक समझने की गलती ना करें इसके बात दोस्तों यह शमय आपके लिए जो दिन होंगे दोस्तों आप अपनी जिम्धारें को बखो भी अन्जाम देंगे शाथ ही अपने जो भी अपके होबी है होबी शमद्री कारियों में याशमय आपकी रूची रहेगी घर के बड़े बजरुगों का शुने और अशिर्वाद यश में आपके उपर बना रहेगा शमाजी कल्यानकारी शंक्स्ता में आपके उत्तम योगदान की वज़र से आपके वाही वाही तथा परशन सा होंगी इसके प्रांद दोस्तों यह समय दूसरों के पारिवरिक मामलों में हस्त पेज करने तथा क्युशिव परकार की आलोशना करने से आप शूरेंगी मुशिवत में पड़ सकते हैं पारिवारिक मशलों में आपको जो है संजीदिगी तथा कमिर्था श्री काम लेने की आपशकता होंगी दोस्तों यह श्में वान शुमन्दी खर्चों की अधिकता रह शकती है इसको प्रांद दोस्तों यह शुमें आपके जो दिन होगे जीवन में आगे बढ़ते शुमें आपको शब के प्रगती के साथ अपने आप पर निर्वर होने की आपशकता होगी आपको नेत्रुत गुन की वज़ाशी लोग आपके पास जो है शला लेने भी आशकती हैं दोस्तों आज की दिन खुद के काम को नदाज करके दूसरों को काम करने की बिलकुल ना सोचे दोस्तों यह शुमे कोई शुप समचार मिलने से मन में परशनता भी बने रहेगी रोपिय पेशर की आवक के लियाश से शमय की जो गती है या आपके पक्ष में होगा परिवार के साथ किसी धार्मिक अथवा शमाजिक आयजन में भाग लेने का आउशर भी प्राप्त होगा विवायोग व्यक्तियों की विवा की बाद भी यश में आगे बढ़ेगी प्रदो दोस्तों दिन के दूसरी पक्ष में कोई अपरी शुचना या फिर शंदेश मिलने श्री मन जो है वयत्तित रहेगा दोस्तों यह समय पिता पुतर शे किसी परकार की वैचारिक मधवेत रह सकता है विद्यार्तों की पढ़ाई में वया धान आएंगे जीत दवा आवेश में विए अपना नुक्षान कर सकती हैं तो दोस्तों यह समय शमल कर रहे हैं इसको ब्रामति यह समय आप जोए काम और परिवार में योगी शंतुलन बना कर रखें घर और काम शमनी जिम्मेदारियां आप निमा पाएंगे तोस्तों जिम्मेदारियां निमाते वक्त आपके प्रति जिम्मेदारी बनती है इस बात को ध्यान में रखें खुद की पशंद ना पशंद दूसरों पर यह में ना थुपें यह समय दिल के बजाएं आप दिमाक्षी काम लें यह आपके लिए आवश्य होगी तोस्तों यह में ग्रह इस्तियां आपके पक्ष में बने हुई है अता अपने काम को पूरी गंबिटता वा पिर संजिद्गी से आप अंजाम दें भईश को लेकर कोई भी शकार्तमक आप पर हावी नहीं हो पाएगा खर्चों के दिख्टा यह शमय बनी रहेगी इसकुरान दोस्तों यह शमय आपके लिए जो दिन होंगे दोस्तों सहत ठीक ना रहने की वज़श्य मांश्य ग्रूप से आप थोड़ा सा कमजूर मैसुस करेंगी मन किसी बात से संतूष नही करें तो दोस्तों यह शमय आपके किरेल के लिए यह समय होंगे कापी शमय से रुकी वी वाववशाइक गेतिवदियां आप सुजारू रूप से चलेंगी पर्दिवेंदियों की जो गतिवदियों को यह समय आप नदर अंदाज बिलकुल ना करें और पिस में अपने ही ज ज्यादा ओवर टाइम भी यह में आपको काम करना पड़ सकता है इसका दोस्तों कारी शेतर में पूरू मेही की गई मेहनत के उत्तम परिणाम यह में आपको हासिल होंगे लोग आपकी बुद्धी मताब्त कार्षमता की कायल हो जाएंगे युवाव को जौब और केरियर से समदन कोई सुप समचार मिलने की भी समहनवा बन रही है परंतु दोस्तों किसी राज की मामले में परिशाणी बनी रहेगी ओफिस में अनिता आप किसी साजी स्यापिर शडेंद्र के शिकार भी यसमें हो शकती हैं नोकरी पेशा लोगों को हलकी फुल के परिशानियां तो आएंगी प्रण्दु दोस्तों बुद्धी मता तथा विवेक्षे आप समी परिशानिया का हल भी शांतिम पूर तरीके से डोड लेंगे इसके पराण दोस्तों यहश में आपके किरेल के लिए योद्दिन होंगे दोस्तों पार्टनर्शिप सम्मंदी कारियों में किशी विशाई पर बाद विवाद होने की इस्तिती भी बन सकती है चला चल संपती में निवेश करने से पहले यहश में सोचने यह आपके लिए उत्तम होगा ऑपिस में तबादला अथवा किशी परकार की नुक्सान होने से आपको भाई रहेगा इसका प्राइब दोस्तों यह शमें अगर आपकी लव लाइब के लिए बात करें तो यह शमें आपके लव लाइब के लिए जो शमय होंगे पारिवारिक शुक्सान्ती बने लेगी प्रेम शमंदों का पारिवारिक जीवन पर नकारत्मक परभाव यह समय पढ़ सकता है इसलिए दोस्तों यह समय शावधान रहें जिसे घर के सदस्यों के बीच खुशी भरा माहौ रहेगा आपकी कुशी परिशानी में नजदी की मित्र की शाहता मिलेगी इसके प्राम दोस्तों यह समय आपके लव लाइब के लिए जो दिन होंगे दोस्तों यह समय पारिवारिक माहौल शुगत बना रहेगा प्रेमी या फिर प्रेमिका के लोंग ड्राइब या फिर डेटिंग पर जाने का उसर बनेंगे तथा दोस्तों परिवार में आपका वर्चास वह समय बना रहेगा दोस्तों यह समय कामकाज और पारिवारिक जुमेदारियों में बहतर ताल में बना रहेगा पती-पतने के शम्मद यहाश में मधूर रहेंगे, प्रेम पर्शंगों में भी किसी परकार की गलत फ्यमी उत्पन हो शकती है तो दोस्तों यहाश में इनको लेकर शावदान हैं, अपने प्रेमी से या फिर किसी से बात कर शेश में आपको अपने मानी पर स्यम रखें इश्कु प्रांदोस्तों यहश्में आपके स्वास के लिए जो समय होंगे श्वास आज के दिन अतियुत्तम बना रहेगा यहश्में किसी परकार की चोटत लगने तथा गिरने की अशंका भी रल लग रही है इसलिए दोस्तों यहश्में आप श्वास को लेकर थोड़ी शागाने जरूर बरते हैं इश्कु प्रांदोस्तों यहश्में आपके स्वास के लिए जो समय होंगे अपने क्रोध और फिर आवेश पर काबू रखें अनिता इश्का नकार्तमक प्रवाव आपके श्वास पर पढ़ेगा दोस्तों यहश्में बलड प्रेशर की भी नेमित जांज करवानी आपके लिए आवस्व होगी इश्कु प्रांदोस्तों यहश्में आपके श्वास के लिए जो समय होंगे आपके वयस्ति दिंचरिया तथा खान पान की वज़शे स्वास्त उत्तम रहेगा तथा वयवार में सकारत मुत्ता बने रहेगी दोस्तों यह शमय आपके लिए जो शमय होंगे घड़ की बड़ बजुरुगों के श्वास समंदी प्रिशानी भी रहे शकती है झाल है